मानन्दा बेसिन बनाने से हजारों लोगों को होगी परेशानी 22 परखन अंतरगत स्रीपूर मलाटोली पंचायत के गराम कालू मस्तान टोला में वीगत कई मैनों से कनकई नदी से कटाओ हो रही है ये गाउं डंगरा पच्चिम पार है अस्थानी गरामिनों ने बताया कि नदी कटाओ रोकने के लिए कोई काड़े नहीं किया जा रहा है सिर्फ बिहार सरकार आदेस कर रही है कि मानन्दा बेसिन का काड़े निर्मान करने पर उत्रा है और अगर आम जनता को बचाने की कोशिस हो रही है तो मानंदा बेसिन नदी के किनारे बॉल्डर पिचिंग कारे किया जाए और गाउ को बचाया जाए और अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमारे लाश के उपर से मानंदा बेसिन बनाना होगा सेक्रों घर और एक प्रार्थमिक विद्याले कालू मस्तान टोला भी लटक रहा है फिर भी अधिकारी और जन परते निदी सो रहे हैं इससे तो गाउवासियों को बहुत नुक्सान है और ये जो सरकार अभी बांध बांध रहा है तो नदी से 500 मीटर हटके तो 500 मीटर के अंदर कई गाउवाता है जैसे हम लोगा महाननदा बिरीज के नस्दीग उत्तर और दखिन साइट कम से कम 500 घर है ये 500 घर नदी के किनारे बसा हुआ है सरकार को तो चाहिए के किनारे किनारे बोल्डर दे के अगर बांध दे तो गाउव भी बचे और ये जमीन भी बच जाए इससे दो फाइदा होता अभी जो सरकार जिस हिसाब से बांध बांधने का सुन रहे है या देख रहे है नक्सा घीच रहा है इससे आम आदमी को फाइदा का बात तो नहीं है नुकसान जरूर हो जाएगा अब जने इसका उपरी विभाग क्या निरिच्छन किया है क्या जा सरकार का करना है के बुल्ट पीचिंग नहीं मानन्द बेशीन ही बनेगा तब आप आपक्या करें गया देखियो इसके लिए तो हम लोग पुर्जवर विरोद करेंगे हम लोग का जीते जी होने नहीं देंगे हम लोग का लांज पर गुजर ना होगा तब ये जाकर सरकार जीना बनना पराबर हो जागा ये बांध होने के मतलब है कि ना जीएंगे ना मरेंगे घुट-घुट के ही रहना है किसी तरह तो उससे अच्छा है कि मर जाएंगे सरकार हम लोगों को मार दे और फिर बांध बनाए किसके लिए बनाएगा जनता के हीत के लिए बांध बनाना किस तरह से बनने से आम जनों को फैदा होगा जैसा या भी बिरी ये उसी बान काटाओ को अगर रोकेगा उसी में फैदा है या बन्टोर पीचिंग करके या कुछ भी करके लेकिन आभी जो है नदी से उधर अधा गिलोमेटर ले रहा है पुरा पच्छिन ले रहा है अधा ग आपके किसान लोगा जो मैं किसान लोगा जो में लगा हुआ है कितना घर और तक्रीबण पचास होगा वो तो जब election आएगा तभी आएगा तभी मुद्दा आएगा जहां ये बनाएंगे वो बनाएगा चाहे कोई भी पर्ति निदी हो छोटा से बड़ा तक अभी तो कोई ध्यान नहीं दे रहा है और आपका माध्यम से मैं पुछना चाह रहा हूं मानिय विधायक जी से वो पहले बता रहा है कोई काम नहीं हो रहा था इसको दियान देना चाहिए बंडाल हो चाहे बोरा हो चाहे बांस हो लगाना चाहिए कर दो